नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Pharmacy Point में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे स्टूडेंट्स जो कि board of technical education Uttar Pradesh यानी कि BTEUP से डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे हैं या फिर पॉलीटेक्निक कर रहे हैं, उन स्टूडेंट्स के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी का एग्जामिनेशन होता है ये आपका एनुअल बेस पे होता है, यानी कि जो आपका जो आपका एग्जामिनेशन है वो एक साल में एक बार जो है वो आपका करवाया जाता है। आपका सेमेस्टर एग्जामिनेशन जो है वो नहीं कराया जाता है, लेकिन जो आपके पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं जो उनका एग्जामिनेशन है वो सेमेस्टर बेसिस पे जो है वो कराया जाता है और जो उसका रिजल्ट है वो कुछ दिन पहले आया है। लेकिन जो यहाँ पर रिजल्ट आया है उसमें बहुत बड़ी चौंकाने वाली जो बात है वो इस समय देखने को मिल रही है और इसमें गलती स्टूडेंट्स की है या फिर बोर्ड की है उसके बारे में भी जो है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर एक ट्वीट देख लेते हैं जो कि यहाँ पे जावेद मुस्तफ़ा सर का आया है। तो इसमें लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश में BTEUP के अलावा शायद ही कोई ऐसा बोर्ड हो जिसकी परीक्षा में एक लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ पंद्रह परीक्षा में शामिल हो। तो देखिए, जो अभी आपका पॉलिटेक्निक है, जो आपका इस समय ऑड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन हुआ था, इसमें एक लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ पंद्रह जो स्टूडेंट हैं, इतने स्टूडेंट जो हैं उन्होंने एग्जामिनेशन दिया था और इनमें से चौहत्तर हज़ार पाँच सौ सात स्टूडेंट्स की बैक लगी है। अब देखिए ये कितना बड़ा आंकड़ा है, ये आपका 40 परसेंट पैंतालीस परसेंट तक जो है ये आपका आंकड़ा पहुंच जाता है कि 100 में से करीब 40 से 45 जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बैक लगी है। बोर्ड अधिकारियों को इस ओर सोचना चाहिए। तो, तो यही जो है ये आपका ट्वीट आया है। और इसके अलावा जो है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर की परीक्षा में एक लाख एक लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ इक्यानवे परीक्षार्थी शामिल हुए, तिरानवे हज़ार एक सौ नब्बे परीक्षार्थी पूरी तरह से पास हुए और चौहत्तर हज़ार पाँच सौ सात परीक्षार्थी बैक पेपर के साथ पास हुए। तो आखिरकार इतने सारे स्टूडेंट्स की बैक क्यों लग रही है? तो देखिए, मेरा मानना है और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जो कि बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन से पॉलिटेक्निक कर रहे, डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे, उनका भी ऐसा मानना है कि कॉपी सही से लिखने के बावजूद भी जो है वो बोर्ड या फिर कहें कि जो भी यहाँ पे एग्जामिनर्स होते हैं जो कि यहाँ पे कॉपी चेक करते हैं वो स्टूडेंट्स की एक नंबर से बैक लगा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा जो है वो बोर्ड की तरफ से जानबूझ के जो यहाँ पे एग्जामिनर हैं उनके द्वारा किया जा रहा है। अब देखिए, ये जो आपका यहाँ पे बैक लगाने वाला खेल है इसको इतना ज़्यादा क्यों किया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए, इसके पीछे है बोर्ड की जो यहाँ पे मंशा है वो है पैसे कमाने की। अब देखिए, जो यहाँ पे बोर्ड है वो कैसे एक एक नंबर से बैक लगा के इतने सारे स्टूडेंट्स की बैक लगा के अच्छा खासा पैसा जो है वो यहाँ पे बना ले रहा है।
तो देखिए जो आपका यहाँ पे पॉलिटेक्निक स्टूडेंट्स हैं, इनका जो इनका जो एग्जामिनेशन है वो साल में दो बार कराया जाता है। तो अगर अगर चौहत्तर हज़ार, पचहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स अगर इनकी बैक एक साल में दो बार लग रही है तो समझिए कि बोर्ड जो है वो कैसे पैसा कमा रहा है। तो देखिए जो यहाँ पे बोर्ड है वो यहाँ पे रीवैल्यूएशन के माध्यम से जो है वो अच्छा खासा पैसा जो है वो यहाँ पे बना ले रहा है। अब देखिए यहाँ पर चौहत्तर हज़ार पाँच सौ सात स्टूडेंट्स की बैक लगी है। इसमें से अगर चौहत्तर हज़ार जो स्टूडेंट्स हैं अगर ये रीवैल्यूएशन का फॉर्म जो है उसको अप्लाई करते हैं और इसकी फ़ीस है पाँच सौ रुपये, तो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना पैसा होता है। ठीक है, चौहत्तर हज़ार को अगर आप यहाँ पे 500 से अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना पैसा जो है वो बोर्ड यहाँ पे रीवैल्यूएशन फॉर्म से सिर्फ कमा ले रहा है। और अब और देखिए अगर यहाँ पे चौहत्तर हज़ार स्टूडेंट है इन्होंने अगर बैक फॉर्म को अप्लाई किया है तो इन सभी का बैक क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ऐसा भी नहीं है इसमें से केवल 10% या फिर 20% जो स्टूडेंट हैं उन्हीं का बैक क्लियर होगा, बाकी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको फिर से बैक फॉर्म जो है उसको भरना होगा। और जो यहाँ पे बैक फॉर्म की फीस है वो आपकी दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट होती है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम अगर हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि जो यहाँ पे चौहत्तर हज़ार जो स्टूडेंट्स हैं इनकी बाइक लगी है, इसमें से अगर केवल किसी का चौदह हज़ार का भी अगर यहाँ पे बाइक क्लियर होता है तो जो यहाँ पे बाकी के स्टूडेंट्स हैं, अब समझिए कि अगर क्या नाम है सत, अगर यहाँ पे साठ हज़ार जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बाइक क्लियर नहीं होती है और उनको फिर से बाइक पेपर देना होता है, और हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि केवल एक ही सब्जेक्ट का जो है वो यहाँ पे बाइक पेपर का जो फॉर्म है वो अगर अप्लाई किया जाता है तो इसके लिए दो सौ रुपये फीस है आपकी एक सब्जेक्ट की। तो आप यहाँ पे जो है वो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका यहाँ पे जो यहाँ पे बोर्ड है इसने पैसे कमाने का जो है वो यहाँ पे धंधा बना लिया है। जानबूझ के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी बाइक लगाई जा रही है ताकि यहाँ पे बैक पेपर के माध्यम से और यहाँ पे रिवैल्यूएशन के माध्यम से जो है वो यहाँ पे बोर्ड अच्छा खासा पैसा रेवेन्यू जो है वो यहाँ पे कमा सके। तो ये बात जो है वो यहाँ पे बिल्कुल गलत है। जो यहाँ पे बोर्ड है उसको इस तरह जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। और आज से कुछ दिन पहले न्यूज़ पेपर के अंदर भी दिया था कि एक यहाँ पे BTEUP का स्टूडेंट था, उसकी दो सब्जेक्ट में बैक लग गई थी और उसने सुसाइड कर लिया। तो इस तरह के जो केसेज है वो भी जो है समाज में देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो बोर्ड है इसकी जो यहाँ पे कार्य प्रणाली है ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो दोस्तों अगर आप डिप्लोमा इन फार्मेसी के स्टूडेंट्स हैं तो मेरी आपसे यहीं पे रिक्वेस्ट है कि आपके पास जो भी अभी समय है दो महीने का, आप दिन रात लगा दें, आप ठीक से तैयारी करें, आप बिल्कुल भी नकल के भरोसे न रहें। और एक मई से जो है वो Pharmacy Point यूट्यूब चैनल पर भी जो है वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर जो है वो आपको डेली कराए जाएंगे, तो अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करते ना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।